ज़्यादातर लड़कियाँ सोचती है कि लिक्विड Foundation जो रहता है वो ऑयली स्किन वालों के लिए ही रहता है, ड्राई स्किन वाले इसे यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं आज के वीडियो में आपके साथ ही शेयर करने वाली हूँ लिक्विड Foundation कौन कौन सी स्किन में यूज़ हो सकता है। साथ ही इस वीडियो में जानेंगे Foundation कैसे बनता है और Foundation कितने प्रकार के रहते हैं और Foundation को मार्केट में ख़रीदते समय हम किस तरह से पहचानें कि हमारे स्किन के अकॉर्डिंग है कि नहीं। ये सारी बातें हम आज के वीडियो में कवर करने वाले हैं। Hello friends, welcome back to thebeautychannel. आज के वीडियो में हम जानेंगे अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग Foundation को कैसे चुने और लिक्विड Foundation जो है वो कौन-कौन सी स्किन टाइप में यूज़ हो सकता है। ज़्यादातर सब यही मानते हैं ना कि लिक्विड Foundation जो रहता है सिर्फ ऑयली स्किन वालों के लिए होता है, ऐसा नहीं है। तो पहले मैं आपको बता दूँ लिक्विड बेस जो Foundation है ना उसके कितने प्रकार हैं। लिक्विड बेस Foundation के दो प्रकार हैं। तो एक तो है क्रीम बेस और दूसरा है वाटर बेस। इसे हर स्किन टाइप में यूज़ किया जा सकता है, लेकिन कैसे वो हम आज वीडियो में जानेंगे। ये मैं वीडियो में आगे आपको डेमो के साथ बताने वाली हूँ कि क्रीम बेस जो Foundation है वो किस तरह का रहता है, वाटर बेस किस तरह का रहता है और वो किसे यूज़ करना चाहिए। और Foundation का दूसरा प्रकार रहता है वो है क्रीम बेस। क्रीम बेस का जो Foundation रहता है ना वो हर टाइप की स्किन को सूट करता है और ज़्यादातर अगर बेस्ट माना जाए तो वो ड्राई स्किन वालों के लिए होता है। क्रीम बेस किस टाइप का रहता है वो हम आगे वीडियो में भी जानने वाले हैं। फिर रहता है तीसरे टाइप का जो Foundation है वो है मूस बेस। मूस बेस रहता है वो ऑल स्किन टाइप रहता है, सभी स्किन में मूस बेस का Foundation यूज़ किया जाता है। फिर चौथा जो प्रकार रहता है वो है पाउडर Foundation. पाउडर Foundation किसे कहते हैं? जो मिनरल बेस्ड Foundation रहते हैं ना, पैन केक टाइप के, उसे बोलते हैं पाउडर Foundation. वो भी मैं आगे आपको अभी बता रही हूँ। और वो होता है ऑयली स्किन के लिए जो बेस्ट रहता है, ठीक है, इस तरह से। तो देखिए अब हम बात करते हैं लिक्विड बेस्ड Foundation में कौन-कौन से दो टाइप है, क्रीम बेस है और वाटर बेस है, ठीक है। और जो क्रीम बेस्ड Foundation है ना, चाहे वो लिक्विड में भी रहे तो भी वो ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट है, क्योंकि उसमें ऑयल ऐड किया है। इस तरह की जो उसकी कंसिस्टेंसी रहती है ना वो सारी इस तरह की रहती है। और जो वाटर बेस है ना वो ऑयली स्किन वालों के लिए रहता है। वाटर बेस यानी कि उसमें जो इंग्रेडिएंट्स है ना उसमें वाटर ऐड किया होता है। तो इस तरह से अगर लिक्विड Foundation रहे ना तो भी वो ड्राई स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं और ऑयली स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हमें उसमें देखना ये है कि उसके इंग्रेडिएंट्स में क्या यूज़ किया गया है। अगर ऑयल यूज़ किया है तो ड्राई स्किन वालों के लिए है, अगर वाटर बेस बना है ना तो वो ऑयली स्किन के लिए है, ठीक है। और फिर अब बात करते हैं पाउडर Foundation. और हाँ, लास्ट में ये भी कमेंट पे बताइएगा कि ये Professional Makeup course की जो सीरीज़ चल रही है वो एंजॉय तो कर रहे हैं ना, और ये जो Professional Makeup course की सीरीज़ जो हम चला रहे हैं उसमें से आपको कुछ सीखने को मिल रहा है या नहीं, आपने इसमें से कितना सीखा और कोई डाउट है, आप कुछ नहीं सीख पा रहे तो भी बताइए, कोई क्वेश्चन है तो भी आप शेयर करें, क्योंकि आपको ये Professional Makeup course completely आ जाना चाहिए। तो फिर अब बात करते हैं पाउडर Foundation की। तो पाउडर Foundation जो रहता है ना वो दो टाइप का रहता है। एक जो रहता है एच डी कवरेज देता है, दूसरा जो रहता है नॉर्मल कवरेज में भी रहता है। तो अब डेमो के पहले तो मैं आपको foundation बेस की थियरी बता दूं कि foundation किस तरह से बनता है, foundation में क्या-क्या ऐड करते हैं कि foundation बनता है। तो देखिए, foundation दो चीज़ों से बनता है, पिगमेंट और फिलर्स। ये दो चीज़ों मिलाकर बनता है foundation, ठीक है। तो अब ये जान लेते हैं फिलर्स क्या है, पिगमेंट क्या है। तो देखिए, फिलर्स किसे बोला जाता है कि जैसे कि ऑयल है, वाटर, वैक्स, मॉइस्चराइज, ये सारी चीज़ें हैं ना वो फिलर्स में आती है, ठीक है। और पिगमेंट किसे बोला जाता है, कलर। कलर जो है ना वो आता है पिगमेंट में, ठीक है। और देखिए, जिसमें 60% फिलर्स रहता है और 40% ही पिगमेंट रहता है ना, वो होता है नॉर्मल कवरेज वाला foundation. और ये मोस्ट ऑफली ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट रहता है। तो देखिए, मैं यहाँ आपको नॉर्मल कवरेज वाला foundation दिखा रही हूँ। वो foundation किस टाइप का रहता है कि हम उसे अप्लाई करते हैं ना तो तुरंत ही हमारी स्किन में एकदम मेल्ट हो जाता है, पता नहीं चलता है कि हमने कुछ लगाया है नहीं, लेकिन एक अच्छी सी शाइन छोड़ जाता है। लगता है कि हमारी स्किन पे एकदम शाइन आ गई है, हमारी स्किन शाइन कर रही है, उस टाइप का वो रहता है। क्यों? क्योंकि उसमें पिगमेंट कम रहता है, कलर कम रहता है और फिलर ज़्यादा रहता है। उस टाइप का नॉर्मल कवरेज वाला जो foundation रहे ना वो ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट है। फिर बात करते हैं जिस foundation में 60% पिगमेंट है और 40% फिलर्स है ना, उसे बोलते हैं हाई कवरेज foundation. देखिए, इस टाइप के जो foundation रहते हैं ना उसको हाई कवरेज foundation बोलते हैं, जो ज़्यादा कवरेज देता है। देखिए, आपको मैं इसे ब्लेंड करके दिखा रही हूँ। देखिए, आप देख सकते हैं इसमें कलर ज़्यादा है, है ना, फिलर्स कम है, क्रीम क्वांटिटी में थोड़ा मैच आता है इस टाइप का। और ये foundation भी देखिए, वो भी उस टाइप का ही हाई कवरेज वाला है। आप देख सकते हैं पूरा ये जो स्किन है ना उसको कवर कर दे रहा है, है ना। तो इस टाइप के जो foundation रहते हैं ना उसको हाई कवरेज foundation बोला जाता है। और ये जो foundation रहते हैं ना वो नॉर्मल स्किन वालों के लिए होते हैं, या तो इसे हर स्किन वाले यूज़ भी कर सकते हैं, ड्राई स्किन में भी और ऑयली स्किन में भी इसे यूज़ किया जाता है, क्योंकि इतना ड्राई भी नहीं रहता है और एकदम वाटर बेस भी नहीं रहता है, ठीक है। और फिर बात आती है जिस foundation में 80% पिगमेंट और सिर्फ 20% ही फिलर्स रहे ना, उसे बोलते हैं एच डी कवरेज। तो ये आप देखिए, ये देख सकते हैं ना, ये एच डी कवरेज वाला foundation है। और ये एच डी foundation ज़्यादातर ऑयली स्किन वालों के लिए रहता है ना, इसलिए इंग्रेडिएंट्स में भी आप देख सकते हैं एक्वा का यूज़ किया है, यानी कि वाटर का। और ये जो एच डी foundation रहते हैं ना वो फुल कवरेज देता है। देख देखिए वो इस तरह से एच डी लुक देता है। आप देख सकते हैं इसे अप्लाई करते ही ये स्किन को पूरा कवर कर देता है। देख सकते हैं ना आप, अगर स्किन में कोई भी प्रॉब्लम रहे ना, पिगमेंट या कोई भी, तो उसको एकदम हाइड कर देगा और इस तरह से वो हाई कवरेज देता है। तो समझ में आ गया कौन से कवरेज वाला foundation हमें कौन सी स्किन पे अप्लाई करना है, ठीक है। तो अब मैं आपको ये बता रही हूँ कि अगर आप foundation को ख़रीदने जाए तो कैसे पता करें ये हमारी स्किन के लिए सूटेबल है या नहीं, ये ड्राई स्किन के लिए है या तो ऑयली स्किन के लिए है, ठीक है। एच डी है, हाई कवरेज है या तो नॉर्मल है, कैसे पता करें।
तो देखिए, हमें foundation को किस तरह से पहचानना है। पहले तो ड्राई स्किन की बात करते हैं, जिसमें oil plus moisturiser plus pigment रहना, वो जो foundation रहता है ना ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट रहता है। दूसरी बात करें तो जिसमें water plus moisturiser plus pigment रहता है, वो रहता है ऑयली स्किन वालों के लिए। और तीसरा जो है wax plus moisturiser plus pigment रहता है, वो ऑल स्किन टाइप के लिए होता है। तो हम किस तरह से पहचानें, अगर हमारी स्किन ड्राई है और हम foundation खरीदने जा रहे हैं ना, तो हमें क्या देखना है, इस तरह से foundation के इंग्रेडिएंट्स में लिखा होगा ऑयल। अगर ऑयल लिखा हुआ है ना तो समझ लीजिए ये आपकी स्किन के हिसाब का है। आप अगर ड्राई स्किन है आपकी तो ये आपके लिए है, ठीक है। अगर उसमें लिखा है वाटर, इस तरह से वाटर लिखा होगा ना वो foundation के इंग्रेडिएंट्स में, तो समझ लीजिए कि वो ऑयली स्किन वालों के लिए सूटेबल है। ऑयली स्किन वालों के लिए जो रहता है वो वाटर बेस रहता है, ठीक है। अगर अगर उसमें लिखा हुआ है वैक्स, वैक्स बेस वाला रहे ना तो वो ऑल स्किन टाइप में यूज़ हो सकता है। और वैक्स वाला ज़्यादातर कौन सा रहता है, तो वो रहता है पैनकेक। पाउडर foundation जो रहता है वो इस टाइप का रहता है, पैनकेक के टाइप में। और इसमें हमें पानी को मिला के इसे अप्लाई करना होता है, ड्राई ऐसे अप्लाई नहीं करना होता है। और ये ऑल स्किन टाइप पे यूज़ होता है, ठीक है। और इस टाइप के जो स्टिक foundation रहते हैं ना, उसमें भी वैक्स का यूज़ होता है। देखिए इस टाइप के स्टिक foundation भी आते हैं। तो देखिए अब हम बात करते हैं हमने कौन कौन से foundation देखे, liquid base foundation, cream base, mousse base और पाउडर foundation. तो या ये इस टाइप का जो foundation रहता है उसे लिक्विड बेस बोला जाता है। इस टाइप का जो स्टिक टाइप रहे ना, स्टिक वाला रहता है जो थिक रहता है, उसे क्रीम बेस foundation बोला जाता है। और मूस बेस, अभी मेरे पास मूस बेस नहीं है, वो मैं आपको नहीं दिखा रही हूँ, इसलिए मूस बेस भी रहता है। और जो रहता है वो पाउडर foundation रहता है, जिसे पैनकेक बोलते हैं, इस टाइप का रहता है, वो मिनरल बेस रहता है। तो आज के वीडियो में हमने कितने प्रकार के foundation रहते हैं वो कवर किया, foundation किस तरह से बनता है वो हमने सीखा, कौन सी कवरेज वाला foundation हमें किस टाइप की स्किन पे यूज़ करना है वो सीखा, और मार्केट से foundation खरीदते समय हम अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंग किस तरह से foundation को पहचान सके वो हमने सीखा। तो I hope जिसने Professional Makeup course की सीरीज़ हमारे साथ पहले से क्लास को ज्वाइन किया है ना, वो अच्छे से स्टेप बाय स्टेप सब सीख रहे हैं। और मेरी यही कोशिश रहती है ना कि आप कुछ सीखे, जो मैं सिखा रही हूँ उसमें से आपको कुछ सीखने को मिले। अगर आप Professional Makeup सीखने के लिए 10 मिनट भी अगर मेरे वीडियोस को दे रहे हैं ना, तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपको कुछ ऐसा सिखाऊं जो आपको यूज़फुल रहे। और मैं प्रॉमिस करती हूँ ना, आप अगर Professional Makeup course की सीरीज़ में आप फर्स्ट क्लास से लेके आप एंड तक जुड़े रहेंगे ना, तो 100% आपको ये Professional Makeup मैं आपको सिखा दूँगी। तो Professional Makeup course की पूरी सीरीज़ में हमारे साथ जुड़े रहिए। और ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक करें। जो Professional Makeup course सीखना चाहते हैं उसके साथ ये वीडियो शेयर करें। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.